यूथ मुक्केबाजी, सचिन ने स्वर्ण पदक जीता है। करंट्स के हिसाब से देखें तो ये जो टॉपिक है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। ये जो चैंपियनशिप है वो कहाँ पर आयोजित हो रही है और इन्होंने किसे हरा करके स्वर्ण पदक जीता है। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एजुकेशन चैनल में। यह जो चैंपियनशिप है वो कहाँ पर आयोजित की जा रही है, किस नाम से है? तो ए आई बी ए विश्व यूथ मुक्केबाजी चैंपियनशिप है और यह पोलैंड के किल्से में आयोजित की जा रही है। इम्पोर्टेंट इसलिए हो जाता है कि जो यूथ मुक्केबाजी की जो चैंपियनशिप है वो कहाँ पर हो रही है और किस नाम से है, तो पोलैंड के किल्से में ये आयोजित है और ए आई बी ए विश्व यूथ मुक्केबाजी चैंपियनशिप है। पुरुष वर्ग में सचिन ने स्वर्ण पदक जीता है छप्पन किलोग्राम वजन में। फाइनल में इन्होंने हराया है किस खिलाड़ी को और ये जो खिलाड़ी हैं ये कहाँ के हैं? कजाकिस्तान के ये खिलाड़ी हैं, इनका नाम है यब्बोल बाट साबिर। इनको पराजित करने के बाद सचिन ने मुक्केबाजी में स्वर्ण पदक जीता है। टूर्नामेंट में अगर हम बात करते हैं तो भारत का कुल जो आठवां स्वर्ण पदक था वो सचिन ने जीता है। महिलाओं ने इस प्रतियोगिता में सात स्वर्ण पदक अपने नाम किए हैं और कौन-कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्होंने इसमें प्रतियोगिता में पदक जीते हैं उनके बारे में। पुरुष वर्गों में अगर देखें तो विश्वामित्र चोंगथोम है, उनचास किलोग्राम वजन में इन्होंने भाग लिया था। इसी तरह से अंकित नरवाल हैं, चौंसठ किग्रा भार में इन्होंने जीता है। विशाल गुप्ता, इन्होंने इक्यानवे किग्रा भार में कांस्य पदक जो है जीता है। और इस तरह से टूर्नामेंट में अगर हम बात करें तो भारत के खाते में कुल 11 पदक जो है वो आते हैं। टॉपिक बहुत ही अच्छा है और इनका जो चित्र है वो आप देख सकते हैं। ये सचिन है, भारतीय मुक्केबाज है। कई बार एग्जाम में इससे संबंधित प्रश्न आ जाता है कि कौन सा खिलाड़ी है, किस खेल से संबंधित है, मुक्केबाज है, बैडमिंटन खिलाड़ी है, कबड्डी खेलते हैं या फिर फुटबॉल खेलते हैं। तो आप याद रखें सचिन जो भारतीय मुक्केबाज हैं, इन्होंने अभी हाल ही में पोलैंड के किल्से में जो आयोजित प्रतियोगिता है ए आई बी ए विश्व यूथ मुक्केबाजी चैंपियनशिप में इन्होंने स्वर्ण पदक जीता है, कजाकिस्तान के जो खिलाड़ी हैं उनको हरा करके। कई बार जो भार है इनका वो भी पूछ लिया जाता है कि कितने किलोग्राम वजन में इन्होंने किसी खिलाड़ी को हराया है, उसके बारे में भी प्रश्न जो है पूछे जाते हैं। अगर video अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर ज़रूर करें, कमेंट्स करके बताएं आपको ये टॉपिक कैसा लगा। video देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।